तो फ्रेंट्स आपने लास्ट वीडियो में तो देखा ही होगा कि मैंने वो फैरी टेल के स्टोली हिंदी में सुनाई थी तो मैं थोड़ा थोड़ा ट्राइक और रिव इंग्लीश में बताने की दिए लेकिन मुझे रिट करना बहुत ज्यादा पसंद है मैंने थोड़ा से लिखा और ट्राइ किया बोलने का कि मैं बोल सकती हूं का थोड़ा से मिस्टर कोगा पर आप अजिस कर वीजे तो हम बीडियो को स्टार्ट करते हैं Once upon a time there was a toy shop. The shop was full of beautiful dolls. One day a small little girl and her mother came to the shop. The girl wanted a doll. The girl bought a doll, a beautiful doll and they went home happily. She started playing with her noodle. The girl was thinking what should I call her and she shouted happily Pikachu I will call her Pikachu she said. The girl and Pikachu was tired and slept together. The girl was in a deep sleep at 12 o'clock. The and Pikachu was crying. A fairy heard her crying. And the fairy come and asked Pikachu why are you crying? अब अभी दर की यह मैंने आपको ने सुना है लेकिन आप सुनाती हूं Pikachu told her Pikachu told her थोड़ी सो मिस्टेक हो गई लेकिन चलता है अब लेकिन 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 बालूड जो सुख वन बखती सिट और बेखती ऑनाय का भी पालूई शीपी बेच्टाइ तो बालूई पूलडू वन्डाय तो प्रेख टारप हाँ जुनाय का ए्ट प्रेक बालूँ प्रेक बालूईश। one more toy for pikachu and went home when pikachu woke up she saw her friend and she becomes very happy and they played happy ever after तो आपका इधर से वो थोर्ड लाइन हो जो इस थी लास्ट वाली में बताती हूँ pikachu मतलब pikachu वो उठी और देखा कि वाओ मेरी फ्रेंट यहाँ पे और वो बहुत ही ज्यादा खुश थी और वो फिर से खेलने लगे एवर एंड आफ्टर इसका मुझे ने पता लेकिन मैंने बोल दिया है तक तक के लिए बाई